Hello friends and welcome back to Chikki's Biology another video tutorial. In this video tutorial I am going to discuss about top 5 best private colleges in India for mtech biotechnology course. Friends, बहुत सारे students ने GATE Life Sciences exam दिया होगा, GATE Biotechnology exam दिया होगा, but कुछ students की इस exam में बहुत अच्छी rank आई होगी और कुछ students की जो rank है या जो score है या जो वहाँ पे marks है वो अच्छे नहीं आई होगे. तो friends, कुछ students जो होते हैं वो फिर वहाँ पे ज़्यादा सोचने लगते हैं, overthink करने लगते हैं, कि वो दुबारा इस exam को दे, GATE Biotechnology exam को दे, या GATE Life Sciences exam को दे, या नहीं दे, या डारेक्ट फिर किसी private college से वो लोग mtech कर ले. तो friends, यह जो वीडियो है, यह उन ही सभी students के लिए हैं, जो डारेक्ट किसी भी private institute से अपना mtech by technology course करने का सोच रहे हैं. और friends, इस वीडियो में मैं उन सभी students के साथ में वो five private colleges discuss करूँगा, या उन five private colleges के बारे में discuss करूँगा, जो इंडिया में reputed हैं और जो अच्छे हैं माने जाते हैं. और friends, अगर आप लोग यहां से अपना mtech by technology course करेंगे, तो आप लोगों को यहां पे बहुत सारी जो world class facilities हैं, वो आप लोगों को यहां पे मिल जाएंगी. और friends, इन सभी colleges के बारे में मैं आप लोगों के साथ में जो इनका department of by technology हैं, उस department of by technology में कौन-कौन से mtech by technology course को छोड़के, और कौन-कौन से courses हैं, महां पे कितनी fees हैं, इस पे भी मैं आप लोगों के लिए एक video series, चिकीज biology channel पे लेके आऊंगा, और उस video series में मैं आप लोग आप लोगों के लिए और कौन-कौन से master courses हैं, तो friends, आप लोग मेरे साथ में ऐसे ही चिकीज biology channel से जुड़े रहें, ऐसे ही आप लोग जो हैं चिकीज biology channel के थुरू मेरे साथ में बने रहें, तो friends से बात करेंगे, आज उन सभी five private best colleges के बारे में, जो Emtech by technology कराते हैं, इंडि और इन्हें इनमें जो फस्ट यहां पर कॉलिज में आ इसको हम लोगा हम पो पोजिशन देंगे आप फेसिलटी बीटीज मिल जाएंगी और आप लोगों को यहां पर कौन कौनसे फेसिलिटी is मिल जाएंगी इस पर हम आप Philippe डिसकस करूँगा अपनी कुछ आने वाली वीडियोस में ठीक है फ्रेंड से नेक्स्ट जो यहाँ पे है हमारा जो कॉलिज है वो है MIT मनिपाल और यह जो है यह मनिपाल इंसिट्यूट अप टेकनोलोजी है जो मनिपाल में है करनाटका में है यह इंसिट्यूट और यहाँ पे कर सकते हैं और यह भी एक प्राइवेट कॉलिज है यह भी एक प्राइवेट इंसिट्यूट है नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे JP University of Information Technology यह सोलन में है इमाचल प्रदेश में है और यह भी एक बहुत अच्छा इंसिट्यूट माना जाता है प्राइवेट कॉलिज की लिस्ट में इसका भी नाम आता है और यहां से भी आप लोग अपना M.T. in by technology course कर सकते हैं अगर आप लोगों का gate by technology exam में अच्छा rank नहीं है और आप लोगों का selection किसी भी IIT में या किसी भी NIT में या अधर किसी भी इंडिया के government reputed institute में admission नहीं हो रहा है M.T. in by technology course में तो आप लोग इन सभी colleges से अपना M.T. in by technology course कर सकते हैं तो friends यहां पर आप लोगों की कितनी fees होगी कौन कौन सी streams आप लोगों को यहां पर मिल जाएंगी department of by technology में इन सभी colleges के उस पर मैं आप लोगों के साथ मैं अपनी में discuss कर रहा हूं वो मैं लेकर आउं तो आप लोग चैनल को subscribe जरूर करें और इन सभी वीडियो को अपने friends को अपने juniors को अपने बैच मैट्स को और friends आप लोगों के जो clicks हैं उनको आप लोग जरूर शेर करें और friends दो और additional यहां पर institute यह दो जो additional college है अपनी इस list में मैं आ बहुत अच्छा एक college माना जाता है एक institute माना जाता है यहां से भी आप लोग mtech in biotechnology course कर सकते हैं बट मैं इसको top 5 में नहीं रखका है और मैं top 5 में आप लोगों के साथ में इसको रखके discuss कर भी नहीं रहा हूं ठीक है next बात करेंगे जो यहां पर हमारा next college है वो है जैकब institute of bi technology and bioengineering यह अलाबाद में है उत्तरप्रदेश में हैं यहां से भी आप लोग अपना mtech in biotechnology course कर सकते हैं इन सभी colleges पे हम लोग in detail अपनी बहुत सारी videos लेके आएंगे और जो इनका department of biotechnology है जो department of bi sciences and bioengineering है उस पे हम लोग in detail बात करेंगे हम लोग सभी courses के बारे में बात करेंग कि यहां से BSc by technology होता है या M.Sc. by technology होता है या M.Tech by technology होता है या M.Tech by technology होता है या PhD होता है या अगर B.Tech by tech course होता है तो उसमें और कौन कौन सी interdisciplinary branches महां available है या M.Tech by technology course होता है तो इस course में और कौन कौन सी interdisciplinary branches by technology की महां पे available हैं या M.Sc. course होता है तो M.Sc. course आप लोग जो हैं कौन बाइ टेकनोलोजी की इंट्रिशिप्लिनरी प्रांचीज में वहाँ से कर सकते हैं और कौन-कौन से आप लोग को वहाँ पर फैसिलिटीज मिल जाएंगे कौन-कौन से इंस्टुमेंट्स आप लोग को मिल जाएंगे इस पर भी इन डिटेल अपनी कुछ अने वाली वीडियो में बात करेंगे so thank you friends, thank you for watching और इन सभी वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेर करें ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें अपने friends को आप लोग इनको ज़रूर भेजें झाल